हेलो एवरीवन, आप देख सकते हो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को पढ़ रहे हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंतर्गत आज के इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे रिकवर्ड अनसेव्ड। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में कुछ ऐसी भी फाइल होती है जिनको हम लोग क्या करते हैं, सेव नहीं करते हैं, लेकिन माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल क्या करता है, डायरेक्टली उन्हें क्या करता है, अपने पास सेव कर लेता है, ठीक है, रिकवर्ड सेव में, ठीक है। तो देख सकते हो मैंने इससे नीचे दो हेडिंग लिखा है, recovered unsaved and delete unsaved यहाँ पे आप, ठीक है। तो अगर माइक्रोसॉफ्ट ने क्या किया, रिकवर किया है, तो आप चाहो तो उसको रिकवर कर सकते हो। कई बार ऐसा होता है कि हमारी कोई इंपॉर्टेंट फाइल्स होती हैं और हम गलती से उसे एक्सेल को बंद कर देते हैं, तो एक्सेल क्या करता है, उसको रिकवर करके भी रखता है, जो आपके लिए कभी भी यूजफुल हो सकता है। तो अगर उस फाइल को हम लोग प्राप्त करना चाहते हैं तो रिकवर्ड अनसेव्ड को हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जानना पड़ेगा कि ये क्या है, ठीक है। तो आप लोग को बता देना चाहता हूँ कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल से बनी किसी भी फाइल को जो आप सेव नहीं करते हो, तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल क्या करता है, उसे खुद ही वो क्या करता है, रिकवर्ड वाले में सेव कर देता है, जिससे कि आप जरूरत पड़ने पर उस फाइल को क्या कर सकते हो, खोल सकते हो या फिर उसे डिलीट कर सकते हो। सबसे पहले तो ये देख लीजिए कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल हमारी फाइलों को कहाँ पे सेव करता है और कितने देर बाद सेव करता है। तो आइए आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले आप अगर फाइल मेनू पे क्लिक करते हो तो फाइल मेनू पे सबसे नीचे अगर आप जाते हो ऑप्शन वाले इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे आप यहाँ पे, तो आपको एक डायलॉग बॉक्स ओपन होता है और इसमें आपको एक ऑप्शन मिलता है सेव का। देखोगे कि आप यहाँ पे सेव का मिल जाता है टैब, जस्ट इसके ऊपर क्लिक करोगे तो लिखा है save file in this format Excel workbook, यहाँ पे देख सकते हो save auto recover information every ten यहाँ पे मिनट्स, हर दस मिनट के बाद क्या करता है वो ऑटो रिकवर आपकी फाइल को कम, जो होता है एक्सेल करता रहता है। और बताया कि keep the last unsaved version if the close without saving, अगर आप अपनी फाइल को बिना सेव की फाइल को बंद कर देते हो तो एक्सेल क्या करता है, उस फाइल को उसे रिकवर कर लेता है और अपने रिकवरी फोल्डर में ले जाके क्या करता है, उसे रख लेता है, ठीक है। तो शायद आप लोग को ये समझ में आ गया होगा कि हर दस मिनट बाद जो होता है एक्सेल अपनी फाइल को रिकवर करके सेव करता रहता है। अब आपको दिखा देना चाहता हूँ कि ये फाइल रिकवर होकर कहाँ जाती है, आप कैसे इन्हें प्राप्त कर सकते हो। तो सिंपली आप आप क्या करो, यहाँ पे फाइल मेनू पे ही क्लिक करो दोबारा से, और दोबारा से फाइल मेनू पे जब आप क्लिक करते हो तो इसमें एक इन्फो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। इन्फो के भीतर देखो यहाँ पे ये इन्फो है, इन्फो के भीतर चार इस तरह का ऑप्शन आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा, देख सकते हो आप यहाँ पे। इसमें तीसरे वाले ऑप्शन पे आप जब जाओगे तो इसमें लिखा गया है मैनेज वर्कबुक और लिखा गया है check in out and recover unsaved change, देख सकते हो आप यहाँ पे, ठीक है। अभी तो अभी जब फाइल आपने क्लोज की होगी और सेव नहीं किया होगा उसका यहाँ पे आपको देख सकते हो कि इन्फॉर्मेशन भी आपको ये दे रहा है, ठीक है। तो इसमें नीचे यहाँ पे जब क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो कि आपको दो ऑप्शन अब आपको मिल रहे हैं इसमें, रिकवर अनसेव्ड वर्कबुक यहाँ पे, ठीक है, और कौन सा ऑप्शन मिला आपको यहाँ पे अभी, डिलीट ऑल अनसेव्ड वर्कबुक यहाँ पे अभी। तो अगर मैं डिलीट ऑल रिसेंट कॉपीज पे क्लिक कर दूंगा, रिसेंट कॉपी अब तो अनसेव्ड फाइल पे क्लिक करूंगा तो हमारी जितनी भी फाइल होंगी जो भी हमने सेव नहीं किया होगा और एक्सेल ने रिकवर किया होगा वो डिलीट हो जाएंगी। और रिकवर अनसेव्ड पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये देखो आपकी फाइल यहाँ पे आपको एक विंडो में ओपन हो जाती है। ये देखिए अनसेव्ड फाइल आपकी यहाँ पे दिख गई है। कहाँ पे स्टोर्ड है आपको पता है, यहाँ पे ऑफिस में जाके अनसेव्ड जाके स्टोर है। आप इसे सिंपली सेलेक्ट कर सकते हो और इसे ओपन यहाँ से क्या कर सकते हो, कर सकते हो। डायरेक्टली ये फाइल आपकी ओपन हो जाएगी यहाँ पे क्लिक करते ही। ठीक है, अभी अगर आप सपोज दैट आप यहाँ पे आप इसे डिलीट करना चाहते हो तो फिर से आप इन्फो पे जाओगे और जस्ट यहाँ पे अगर आप नहीं ओपन करना चाहते हो तो डिलीट वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक कर दोगे तो delete all unsaved workbook file हो जाएगी। तो मैं यहाँ पे जैसे ही क्लिक कर रहा हूँ, ये देखो यहाँ पे कह रहा है are you sure to want to delete all copies of the unsaved file. आप यस पे जैसे ही क्लिक करोगे डिलीट हो जाएगा। ये तो देखो डिलीट हो गया। अगर खोलना होता तो हम वहाँ पे क्लिक करके उसे खोल भी सकते थे। ओके, सो आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को हिट कर दीजिए। Okay, thanks for watching this video. See in the next video.